जय माँ लक्ष्मी फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो के साथ। आज हम बनाएंगे मिक्स फ्रूट फ्लेवर की एक नई डिज़ाइन। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। मिक्स फ्रूट फ्लेवर, तो उसके लिए जो फ्रूट कॉकटेल हमें मार्केट में मिलती है वो मैंने घर पे बनाकर रेडी की है, वो आज हम इस वीडियो में देखेंगे। और इस केक की आइसिंग आज हम इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम फ्रूट कॉकटेल बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने फ्रेश फ्रूट लिए हैं। फ्रूट्स में आप अपनी पसंद के जो भी फ्रूट्स हों ले सकते हैं। जो फ्रूट्स थोड़े से हार्ड होते हैं उन्हें हम अलग से रखेंगे और जो फ्रूट सॉफ्ट होते हैं उन्हें हम अलग रखेंगे। यानी कि यहाँ जैसे मैंने एक अमरूद और एक एप्पल जो लिया है उसे छोटा-छोटा बारीक-बारीक कट कर दिया है। अमरूद के मैंने जो बीज होते हैं उनका हिस्सा अलग कर दिया है। और अब इन्हें एक पैन में डाल के उसमें दो चम्मच जितनी चीनी डाली है और तीन चार टेबल स्पून जितना पानी डाला है और मिक्स करके और इन्हें एक उबाल आने के बाद लो फ्लेम पे दो मिनट के लिए पकाएंगे। ज़्यादा नहीं पकाना हमें। फ्रूट्स में थोड़ा सा क्रंचीनेस होना चाहिए और थोड़े वो सॉफ्ट हो जाने चाहिए। हमें सिर्फ इन्हें इतना ही पकाना है। और बाकी जो सॉफ्ट फ्रूट्स होते हैं उन्हें हम कट करके रख देंगे वॉश करके अच्छे से। तो सॉफ्ट फ्रूट्स में मैंने यहाँ पर मैंगो और बनाना भी लिया है और बाकी सारे फ्रूट्स के मैं इसमें क्रश यूज़ करूँगी। आप चाहें तो बाकी सारे फ्रूट्स वैसे भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर मैंने जो बनाना और मैंगो को कट करके रखा है उसे अब गैस का फ्लेम ऑफ करने के बाद इसमें डालेंगे और एक बार मिक्स करके और ढक्कन लगा के रख देंगे ताकि ये इसकी गर्माहट में थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए और चीनी के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए, ताकि इनमें भी आपस में एक दूसरे का फ्लेवर आ जाए। तो ये खाने में अच्छे लगते हैं। अब मैंने इन्हें एक बार छान लिया है और फ्रूट, फ्रूट केक बनाने के लिए यहाँ पर मैंने वाइट चॉकलेट गनाश बनाया है। ये बिल्कुल जो मैंने पतला बनाया है और इसमें टू टेबल स्पून जितना यहाँ पर मैंने इसमें डेसिकेटेड कोकोनट डाला है। आप इस तरह से एक बार fruit cake बना के देखिएगा, बहुत अच्छा लगता है। और यहाँ पर मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स ले लिए हैं। ड्राई फ्रूट में मैंने यहाँ काजू बादाम ले लिए हैं छोटे-छोटे पीस करके। आप चाहें जो ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। और बाकी फ्रूट्स का मैंने आपसे कहा था मैं क्रश ले रही हूँ। तो क्रश में यहाँ पर मैंने स्ट्रॉबेरी क्रश, ब्लूबेरी और पाइनएप्पल का क्रश जो मेरे पास अवेलेबल था इन सभी को मिक्स कर लिया है। दो-दो चम्मच ले लिए हैं, सभी को आपस में अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब मैंने यहाँ पर केक का स्पंज कट कर लिया है तीन लेयर में। मुझे वन के जी का केक बनाना है तो मैंने यहाँ पर केक जो बेक किया है वो दो तीन घंटे पहले बेक किया है, तो वो अच्छा खासा सॉफ्ट है, उसे वैसे सोक करने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी मैंने इसे थोड़ा बहुत सोक कर लिया है नॉर्मल वाटर से। या मैंने कोई शुगर सिरप नहीं बनाया, नॉर्मल वाटर से ही सोक किया है, वो भी मैंने बिल्कुल थोड़ा सा ही सोक किया है। और अब मैंने इसके ऊपर wipping cream की लेयर अप्लाई की है और लेयर मैंने बिल्कुल कम अप्लाई की है क्रीम की। और क्रीम कैसे विप करते हैं, केक का स्पंज कैसे बनाते हैं, अगर आपको इसका वीडियो चाहिए, इसकी रेसिपी चाहिए तो मेरे चैनल पे अपलोडेड है, मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगी डिस्क्रिप्शन में। और अब देखिए जो हमने फ्रूट कॉकटेल बनाया है वो डाल दिया है। ऊपर से मैंने जो वाइट चॉकलेट गनाश बनाया है डेसिकेटेड कोकोनट के साथ वो भी डाल दिया है और क्रशेस डाल दिए हैं। अब मैंने जो ऊपर वाली लेयर होती है उसे उल्टा रख दिया है और इस तरह से इसे कवर कर लेंगे। और केक की आइसिंग कैसे की जाती है फिनिशिंग के साथ, इसका भी वीडियो मेरे चैनल पे अपलोड है। अब मैंने जो ये वाली लेयर रखी है इसके ऊपर मैंने पहले अंदर ये चॉकलेट गनाश डाला है ताकि ये स्पंज में चला जाए तो और भी अच्छा फ्लेवर आएगा। और फर्स्ट वाली लेयर में मैं ड्राई फ्रूट डालना भूल गई थी तो हम इसमें डाल देंगे अच्छे खासे। और मैंने यहाँ पर क्रश को भी स्पंज में अच्छे से डाल दिया है और क्रीम अप्लाई करके फिर से वही फ्रूट कॉकटेल वगैरह डालेंगे और ड्राई फ्रूट्स डालेंगे काफ़ी अच्छी मात्रा में और क्रश डाल के और थोड़ा सा फिर से वाइट चॉकलेट गनाश डाल के सभी चीज़ों को अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। और इसके बाद जो नीचे वाली लेयर थी उसको टॉप में रख दिया है मैंने और अब केक की फिनिशिंग कर देंगे। इससे पहले हम केक की क्रम कोटिंग करेंगे। क्रम कोटिंग करने से केक की आइसिंग अच्छी होती है। तो क्रम कोटिंग करके मैंने आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था केक को। और अब यहाँ पर हम बेबी शावर केक बना रहे हैं। तो ये टू कलर्स में है, पिंक एंड ब्लू। तो पहले मैं पिंक वाली जो इसका साइड है उसको कवर करूंगी। ये कस्टमाइज केक है, कस्टमर ने मुझे इसकी पिक शेयर की थी। ये देखिए क्रीम को लगा के पाइपिंग बैग में भर लिया मैंने, फिर इसके बाद अच्छे से अप्लाई कर दिया है इक्वल सब जगह। और थोड़ा सा स्पैचुला की इस हेल्प से मैंने इसको स्प्रेड कर दिया है इक्वल। और इसके बाद ये कॉम वाली डिजाइन निकाल दी मैंने इस पे। और अब ब्लू वाला साइड हम कवर करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आप कभी fruit cake को इस तरह से बना के देखिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा टेस्टी fruit cake बनके तैयार मिलेगा। अब ये देखिए मैंने इसकी ये डिज़ाइन भी कॉम कर ली है और ऊपर से अब मैं इसको इसको ब्रश, जो सिलिकॉन ब्रश होता है उसकी हेल्प से ऊपर थोड़ी सी डिज़ाइन डाल दूंगी।
और अब बेबी शावर केक है, ये देखिए मैंने साइड में भी इसके बॉर्डर बना दिया है, डॉट डॉट बना के उसके ऊपर वाइट पर्ल लगा दिए हैं और सेंटर में फॉन्डेंट केक ग्लास लगा दी है। कस्टमाइज केक जो उन्होंने मुझे शेयर किया था उसमें इसी तरह का था। और अब यहाँ पर बेबी शावर से रिलेटेड मैंने सारे जो फोटोज़ वगैरह हैं वो लगा दिए हैं। और ये देखिए, ये फोटोज़ आपको मार्केट में इजीली मिल जाएंगे। और ये देखिए हमारा केक बनके रेडी है। केक का फाइनल लुक आप देख सकते हैं कितना प्यारा आया है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसि-, मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर।